नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई हो रही होगी और ज़रूरी भी है, समय बहुत कम है और हमको पढ़ना बहुत है। आज हमारा आखिरी लेक्चर है संविधान का, दसवां लेक्चर है ये। पिछले नौ लेक्चर में मैंने आपको वो सारी चीज़ें बताई हैं जहां से क्वेश्चन हमेशा बनता है और जहां से क्वेश्चन हमेशा आया है। साथ ही साथ मैंने आपको आर्टिकल्स भी बताए हैं। आपको सिर्फ इतना ही करना है कि उस पूरे आर्टिकल्स को, मतलब इस नौ लेक्चर में मैंने जितने भी आर्टिकल्स आपको बताए हैं ना, उन सबको अच्छे से एकदम रट लेना, ठीक। इसके साथ ही साथ मैंने कुछ उसके कंटेंट भी बताए थे, आर्टिकल के साथ साथ कुछ उसकी इंपॉर्टेंस बात भी बताई थी, उसको भी एकदम अच्छे से रीड कर लेना। और साथ ही साथ जितने एमसीक्यू मैंने करवाए हैं उन सारे के सारों को, मतलब एक भी एमसीक्यू नहीं छूटना चाहिए। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताया हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था हमारा, वहाँ से क्वेश्चन आना है मतलब आना है, ठीक। बस आपको ईमानदारी से उन सारी चीज़ों को रट के बैठ जाना है और कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपका संविधान आज कंप्लीट हो जाएगा। और इसी के साथ ही मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी क्लास अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी और आपने इसका ज़रूर फ़ायदा उठाया होगा, ठीक। इसी उम्मीद के साथ चलिए आज आखिरी लेक्चर अपन करते हैं। और इस आखिरी लेक्चर में मैं आपको बताने वाला हूँ नगरीय निकाय और पंचायत से संबंधित क्वेश्चन, ठीक। तो नगरीय निकायों से संबंधित जो क्वेश्चन है, पहले तो हम लोग इसको क्या करेंगे, भाग नौ ए है ये आर्टिकल्स है, इसमें उसके आर्टिकल्स को बताता हूँ। फिर मैंने इसी पोर्शन में ही पंचायत और नगरीय निकाय दोनों को मिक्स करके क्वेश्चन यहाँ पर लाया है। और यहाँ पर क्वेश्चन थोड़े से हाई लेवल के हैं, क्लियर, जो क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं एग्जाम में, क्लियर है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूँ, क्या है ये, कैसे इसमें कौन कौन से आर्टिकल्स हैं, उस आर्टिकल्स में क्या क्या बातें कही गई हैं, उसके बाद हम सीधा एमसीक्यू में आएंगे, ठीक है। चलो देखते हैं अपन। तो ये है आपका भाग नौ ए, आर्टिकल है 243 पी से 243 जेड जी तक, नगरीय निकायों से संबंधित, ठीक। अब आ जाओ 74 कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से इसको जाना जाता है, 74 कॉन्स्टिट्यूशन नगरीय निकायों से संबंधित, ठीक है। और ये है 1992 के तहत। इसको भी सेम वही समिति थी, सब कुछ सेम था, इसमें किसी प्रकार का कोई ज़्यादा नहीं था। यहाँ पर भी लॉर्ड रिपन को ही कहा गया स्थानीय निकायों का जन्मदाता, ठीक है। भारत में सबसे पहले नगर निगम स्थापित हुआ था सिक्सटीन, 1687 में, कहाँ? मद्रास में, ठीक। फिर उसके बाद 1726 में कलकत्ता और बम्बई में स्थापित हुआ नगर निगम, क्लियर। उसके बाद फिर और भी अंग्रेजों ने फिर लॉर्ड मेयो का आ, क्या नाम है प्रस्ताव आया, ठीक है ना, 1870 में। उसके बाद धीरे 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 काम करते गए। जब राजीव गांधी का समय आया, उससे पहले भी लोग लाए थे सरकार में, मगर उसके बाद राजीव गांधी का शासन काल आया तो वहाँ पर भी इसको पेश किया गया था, बट वो वहाँ पर पास होने के बाद फिर भी वो भंग हो गई थी लोकसभा, क्लियर। यहाँ पर जब पीवी नरसिम्हा राव आए तो उन्होंने इसको संवैधानिक दर्जा देने के लिए संविधान संसद में इसको पेश किया। इसके साथ ही साथ 73 अमेंडमेंट आपका लागू हुआ। क्लियर? 20 अप्रैल को राष्ट्रपति ने साइन किया था, 24 अप्रैल को लागू हुआ था। यहाँ पर 74 अमेंडमेंट को भी सेम वैसी था, मगर ये लागू हुआ जून उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक, क्लियर? जून उन्नीस सौ तिरानवे में ये लागू हुआ और इसको संविधान के किस भाग में रखा गया? संविधान के भाग नौ, नौ में, नौ ए में नाम दिया गया नगरीय निकाय। ठीक, आर्टिकल्स 243 पी से 243 जेड जी तक। ठीक, इसको 18 विषय दिया गया और इसको भारतीय संविधान की 12वीं अनुसूची में शामिल किया गया। कौन सी अनुसूची थी वो? 12वीं नंबर की अनुसूची थी। ठीक है, इतना इसका सामान्य जानकारी आपको रखना है। तो अब डायरेक्ट अपन आते हैं आर्टिकल्स में और उसके बाद फिर सीधा एमसीक्यू करेंगे। क्लियर? चलिए देखते हैं आर्टिकल्स इसके। तो आर्टिकल 243 ये परिभाषा के बारे में बात करता है, नगरीय निकायों की परिभाषा। <clears throat> आर्टिकल 243 क्यू ये नगरीय निकायों के गठन के बारे में बात करता है। ठीक, आर्टिकल आर ये नगरीय निकायों की संरचना। वैसे तो भारत में नगरीय निकाय के 8 प्रकार हैं, ठीक, 8 प्रकार की स्थानीय नगरीय निकाय हैं, मगर हमको पढ़ना है 3। ठीक, हम लोग को सामान्यतः पढ़ना रहता है 3 पढ़ना रहता है। तो 3 में कौन कौन है? 3 में है आपका नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत। ठीक, नगर निगम के लिए कहा, नगर पंचायत के लिए कहा गया है कि 5000 से 20000 तक की जनसंख्या, ठीक, 20000 से 1 लाख तक की जनसंख्या, ठीक, और 1 लाख से या उससे अधिक की जनसंख्या में क्या बनेगा? नगर निगम। 20,000 से 1 लाख तक की नगर पालिका और 5,000 से लेकर के 20,000 तक की जनसंख्या में नगर पंचायत बनेगा। नगर पंचायत को संक्रमणशील क्षेत्र भी कहते हैं। ठीक, नगर पंचायत किसे कहा जाता है कि वह क्षेत्र जो गांव से शहर में बदले, किससे बदल जाए? ग्राम, ग्रा, गांव से जो शहर में परिवर्तित होते हैं उसी को ही किसका दर्जा दिया जाता है? नगर पंचायत का। मतलब जिसकी जनसंख्या 5000 या उससे अधिक हो जाती है तो सामान्यतः, ठीक, उसको नगर पंचायत का दर्जा दिया जाता है। क्लियर है? ठीक, तो नगर पंचायत एक संक्रमणशील क्षेत्र होता है, गांव से शहर में परिवर्तित होने वाले क्षेत्र को कहा जाता है नगर पंचायत कहा जाता है। क्लियर है? तो ये उसकी संरचना रहेगी किसकी? नगरीय निकायों की। वैसे होते 8 प्रकार के हैं, मगर हमको पढ़ना 3 है, नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत। ठीक है, क्लियर। उसके बाद आर्टिकल एस है ये, सॉरी यहाँ पर लिखा गया ठीक है। आर्टिकल एस, तो आर्टिकल एस किसके बारे में बोलता है? यहाँ पर वार्ड के बारे में बात करता है, वार्डों का गठन, ठीक, राज्य सरकार करेगी। वार्डों के गठन के बारे में बात कहा गया है किसमें? आर्टिकल एस में। क्लियर है, ठीक। उसके बाद आर्टिकल टी, टी बोलता है आरक्षण के बारे में, ठीक। तो सेम वही क्या कि एस सी एस टी को उसकी जनसंख्या के आधार पर और महिलाओं को 33% आरक्षण की बात कही गई है, ठीक है। कितना? महिलाओं को तैंतीस परसेंट परसेंट और एस टी एस सी को उनकी जनसंख्या के आधार पर, सेम यहीं पर भी आरक्षण, ठीक। उसके बाद यू, तो यू बोलता है अवधि, वी, वी बोलता है योग्यता, अवधि वही कितना शपथ ग्रहण करने से 5 साल तक, योग्यता वही कि कितनी उम्र होनी चाहिए, अगर आपको पार्षद का चुनाव लड़ना है तो कितनी उम्र होनी चाहिए, कम से कम 21 वर्ष आपकी होनी चाहिए। स्थानीय निकायों के चुनाव के लिए उम्र की उम, कितनी उम्र होनी चाहिए, 21 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर। उसके बाद डब्लू, तो डब्लू बोलता है शक्ति, नगरीय निकायों को दिया गया शक्ति व अधिकार, ठीक। उसके बाद एक्स, कर लगाने की शक्ति, कर वसूलने या लगाने की शक्ति, ठीक, ओके। उसके बाद वाई, तो वाई बोलता है वित्त आयोग, सेम एज वही प्रोसेस है यहाँ पर भी जो पंचायत में था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, वही राज्यपाल गठन 5 साल के लिए, फिर वही पैसों का वित्त का बंटवारा, सेम वही प्रोसेस जो आपको पंचायत में मैंने बताया था, क्लियर। फिर उसके बाद <clears throat> जेड, अंकेक्षण, वही जो पंचायत में था ऑडिटर। उसके बाद जेड ए, तो जेड ए बोलता है निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग। तो नगरीय निकायों का भी चुनाव किसके द्वारा कराया जाएगा? राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा कराया जाएगा, सेम वही जो पंचायत में था, ठीक। <clears throat> उसके बाद जेड बी, संघ क्षेत्र में, मतलब केंद्र शासित प्रदेशों में नगरीय निकायों के बारे में, ठीक। उसके बाद जेड सी कहाँ लागू होगा, सॉरी कहाँ लागू नहीं होगा। तो ये तो ऐसा है कि पंचायत को तो क्या था कि पंचायत को, पंचायत कहाँ, केवल सिक्किम और गोवा को छोड़ करके सभी जगहों में था, क्योंकि वहाँ पर नगर ज़्यादा है, मतलब नगर है बस केवल वो, तो ये तो सब जगह रहेगा, जहाँ जहाँ नगर होंगे, जहाँ जहाँ शहर होंगे वहाँ पर ये लागू होगा। तो यहाँ पर सिक्किम और गोवा भी इसमें शामिल हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्किम और गोवा को भी नगरीय निकायों में शामिल किया गया, ओके। तो कहाँ लागू नहीं होगा, तो <clears throat> ये तो वही है कि सब जगह लागू होगा ये, ठीक, जम्मू कश्मीर को छोड़ करके, क्लियर, उस समय की बात है ना, क्लियर है। तो अब ये गोवा सिक्किम में भी जाएगा।
उसके बाद जेड डी, यहां पर एक नया आर्टिकल है, ये जिला नियोजन समिति या जिला योजना समिति, ठीक, क्लियर। फिर उसके बाद जेड ई महानगर नियोजन समिति, ये दो आर्टिकल्स एक्स्ट्रा जुड़ गए यहाँ पर, इंपॉर्टेंट है ये जिला नियोजन समिति और महानगर नियोजन समिति, आर्टिकल जेड ई, क्लियर। उसके बाद जेड एफ तो नियमों का बना रहना, एंड लास्ट जेड जी निर्वाचन संबंधित विवाद न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, ठीक, क्लियर। तो इतने आर्टिकल्स आपको याद रखने हैं किसमें, नगरीय निकायों में। ओके, बस इतना जानना है आपको किसके बारे में, नगरीय निकायों के आर्टिकल्स के बारे में। क्लियर है। चलिए अब देखते हैं यहां से अपने एमसीक्यू। ठीक है, तो एमसीक्यू में पहला है आपका क्वेश्चन कि पंचा-, पंचायती राज प्रणाली का मूल उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा सुनिश्चित करना है। देखो मैं पहले भी कहा था कि ये जो लास्ट लेक्चर रहेगा इसमें पंचायत और नगरीय निकाय दोनों के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक है, भले हम नगरीय निकाय पढ़ रहे हैं, ठीक, भाग नौ ए, मगर मैं यहाँ पर दोनों के क्वेश्चन को मिक्स किया हूँ, पंचायत के भी क्वेश्चन को और नगरीय निकायों के भी क्वेश्चन को। क्लियर है। तो क्वेश्चन है पंचायती राज प्रणाली का मूल उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा सुनिश्चित करना है। ठीक है, तो ऑप्शन है विकास में लोगों की भागीदारी, राजनीतिक जवाबदेही, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, वित्तीय जुटाना। ठीक है, विकास में लोगों की भागीदारी तो ठीक है ही, ठीक, मगर मुख्य रूप से इसका क्या सुनिश्चित करना था, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, कि प्रशासन निचले से निचले स्तर के हाथों में जाए। ठीक है, ओके, तो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण इसका स्थापित करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य था। क्लियर है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। क्लियर है। चलो सेकंड क्वेश्चन, जनपद पंचायत के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कौन कार्य करता है? जनपद पंचायत के अध्यक्ष, राज्य सरकार का एक अधिकारी, विधानसभा का सदस्य, पंचायत का सचिव। सामान्यतः जनपद पंचायत का मुख्य कार्यकारी होता है राज्य सरकार का एक अधिकारी, मुख्य रूप से वही सब करता है। ठीक है, क्योंकि जो अध्यक्ष होता है वो तो राजनीतिक प्रमुख होगा। क्लियर, मगर मुख्य कार्यकारी के रूप में राज्य सरकार द्वारा नियुक्त एक अधिकारी होता है। ठीक है, ग्राम सभा की बैठक बुलाने के लिए कौन जिम्मेदार है? ग्राम पंचायत के पंच, अध्यक्ष, ग्राम पंचायत का सचिव। आंसर इज सी, ये जिम्मेदार होता है बैठक बुलाने के लिए। ठीक है, क्लियर, तो आंसर इज सी.
खातों के वार्षिक वितरण और पंचायत की वार्षिक प्रगति रिपोर्ट की समीक्षा करना मुख्य कार्य है, इसका आंसर आप लोग देंगे। जो खातों की, खातों लिखा है वो, सॉरी, खातों के वार्षिक विवरण और पंचायत की वार्षिक प्रगति रिपोर्ट की समीक्षा किसका काम है? ग्राम पंचायत का, ग्राम सभा का, जिला पंचायत का, कलेक्टर का। ये आंसर आप लोग देंगे कि जो पंचायत होते हैं इसमें जो खाते खाते होते हैं उनका रिपोर्ट तैयार करना और पंचायत की वार्षिक प्रगति रिपोर्ट, इसका काम कौन करता है? तो ऑप्शन है ग्राम पंचायत करेगा, ग्राम सभा करेगा, जिला पंचायत करेगा या कलेक्टर करेगा। तो ये आंसर आप देंगे मुझे ध्यान से, ठीक है। चलो, अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है जिला पंचायत अध्यक्ष, जनपद पंचायत अध्यक्ष, उप सरपंच, तीनों का। तो किसका किसका होगा? जिला पंचायत अध्यक्ष का अप्रत्यक्ष होता है, जनपद पंचायत अध्यक्ष का अप्रत्यक्ष होता है, उप सरपंच का भी अप्रत्यक्ष होता है। ठीक, आंसर क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। ठीक, पंचों में से ही उप सरपंच को चुन लिया जाता है सामान्यतः। क्लियर, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। पंचायत चुनाव हेतु प्रत्याशी की न्यूनतम आयु क्या है? 20, 25, 18, 21। तो आंसर क्या हो जाएगा? 21 वर्ष। प्रत्याशी की उम्र पूछा है ना, प्रत्याशी मतलब जो चुनाव लड़ेगा, ठीक, वोट डालने का नहीं पूछा, प्रत्याशी की उम्र पूछा है, तो प्रत्याशी की उम्र कितनी होगी? 21 वर्ष होगी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। प्रत्येक जिला योजना समिति का अध्यक्ष ऐसी समिति द्वारा अनुशंसित विकास योजना को राज्य के राज्यपाल को अग्रेषित करेगा। दूसरा, जिला योजना समिति के सदस्यों की कुल संख्या के कम से कम दो तिहाई सदस्य जिला स्तर पर पंचायत के निर्वाचित सदस्यों और जिले के नगर पालिकाओं में से चुने जाते हैं। तो आंसर केवल एक है, केवल दो है, दोनों है, या ना तो एक है ना तो दो है। तो पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जिला योजना समिति का अध्यक्ष जो होगा वो ऐसी समिति द्वारा अनुशंसित विकास योजना को राज्य के राज्यपाल को अग्रेषित करेगा। तो क्या जिला नियोजन, जिला जो योजना समिति होती है वो जो भी योजना बनाएंगी जिले के लिए जिस समिति के माध्यम से, तो वो अपनी रिपोर्ट किसको सौंपेगी? ऑप्शन है राज्यपाल या राज्य सरकार। ठीक, तो ये सामान्यतः सौंपती है किसको? राज्य सरकार को। ठीक है, ओके, किसको सौंपेगी? राज्य सरकार को। अगर ऑप्शन में रहा, डायरेक्ट राज्यपाल के पास रिपोर्ट नहीं भेजी जाती, किसके पास भेजी जाएगी? राज्यपाल के पास भेजी जाएगी। ठीक, फिर राज्यपाल उसको देख, राज्य सरकार उसको देखेगी, समीक्षा करेगी, ठीक है नहीं है क्या है करके, ठीक, उसके बाद फिर देखेंगे। क्लियर। तो पहला क्या होगा? राज्यपाल नहीं, राज्य सरकार के पास भेजेगी। तो पहला तो गलत है, ठीक, राज्यपाल के पास नहीं। जिला योजना समिति के सदस्यों की कुल संख्या के कम से कम दो तिहाई सदस्य जिला स्तर पर पंचायत के निर्वाचित सदस्यों और जिले के नगर पालिकाओं में से चुने जाते हैं। हाँ बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दो, केवल दो सही है। ठीक है, क्लियर। डायरेक्ट राज्यपाल के पास रिपोर्ट कभी नहीं भेजी जाती। क्लियर है, तो आंसर क्या हो जाएगा? केवल दो सही है इसका। ठीक, <clears throat> निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक शहरी क्षेत्र में जहां एक औद्योगिक प्रतिष्ठान द्वारा नगर पालिका सेवाएं प्रदान की जा रही हैं, वहां अभी भी 74वें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत एक नगर पालिका गठन अनिवार्य है। दूसरा बोला तीन लाख या इससे अधिक जनसंख्या वाली नगर पालिका के प्रादेशिक क्षेत्र के भीतर एक या अधिक वार्ड के लिए वार्ड समितियों का गठन करना अनिवार्य है। ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो, ना तो एक ना तो दो। तो पहला क्वेश्चन फिर से एक बार रिपीट, एक शहरी क्षेत्र में, एक शहरी क्षेत्र में जहां एक औद्योगिक प्रतिष्ठान द्वारा नगर पालिका सेवाएं प्रदान की जा रही हैं, किसके द्वारा प्रदान की जा रही है? औद्योगिक प्रतिष्ठान के द्वारा नगर पालिकाएं सेवाएं प्रदान की जा रही है, वहां अभी भी 74 संविधान संशोधन अधिनियम के तहत एक नगर पालिका का गठन अनिवार्य है। ये पूछ रहा है कि एक जगह है जहां पर नगर पालिकाओं की काम कौन कर रहा है, एक औद्योगिक प्रतिष्ठान कर रही है, तो क्या वहां पर 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के थ्रू एक नगर पालिका का गठन अनिवार्य है क्या? पहला बात पूछ रहा है। दूसरा बात ये पूछ रहा है कि तीन लाख या उससे अधिक की जनसंख्या वाले क्षेत्र में, ठीक है ना, क्या चीज, जहां एक या अधिक वार्ड के लिए वार्ड समितियों का गठन करना अनिवार्य है क्या? मतलब वार्ड समिति का अगर गठन करना है तो क्या उसके लिए तीन लाख या उससे अधिक जनसंख्या की जरूरत है? ठीक, इसका आंसर भी आप लोग दोगे। तो दो क्वेश्चन हो गया, आज आखिरी लेक्चर है तो कम से कम दो से तीन क्वेश्चन तो आप लोग खुद बनाओगे और उसका आंसर मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएंगे। ठीक है, कम से कम देखो थोड़ा सा लास्ट लेक्चर है आज, ठीक है, तो कम से कम मैं चाह रहा हूँ कि अधिक से अधिक क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे आज कमेंट्स बॉक्स में दे दो और कम से कम मुझे आज आंसर, आज के इस लेक्चर में कम से कम मुझे 50 स्टूडेंट का आंसर चाहिए कम से कम। ठीक है, ये आखिरी लेक्चर है तो मैं चाह रहा हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व आप लोग करो, मुझे आंसर दो, तभी तो पता चले ठीक कि आप लोग कितने सीरियस हो रहे हो और फिर पता नहीं कब मुलाकात हो दोबारा आप लोगों से। क्लियर? तो इसलिए कम से कम तीन, तीन, दो, तीन नहीं बोलूँगा, मगर कम से कम तीन से चार क्वेश्चन का आंसर आप लोग दोगे मुझे। कमेंट्स बॉक्स में जरूर देना, मैं रिप्लाई तो करता ही हूँ हर बार और मैं तुरंत रिप्लाई करूंगा और हर किसी को मैं एक एक रिप्लाई जरूर करूंगा कि हाँ उसने सही बोला है कि गलत बोला है, और कमेंट्स बॉक्स में मैं समझा भी दूंगा उसको। ठीक है, क्लियर है? तो कम से कम तीन से चार क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे आज इस लास्ट लेक्चर में। ठीक है, तो इसका आंसर भी आप लोग देंगे। ठीक है, क्लियर? क्वेश्चन को समझे हो ना? बस चलो। <clears throat> भारत के संविधान के चौहत्तरवें संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मतलब 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत कौन सा कथन सही है पूछ रहा है। ठीक, यह संविधान में एक नई अनुसूची को सम्मिलित करने का प्रावधान करता है, यह नगर पालिकाओं के कामकाज का पुनर्गठन करता है, यह नगर पालिकाओं में महिलाओं और अनुसूचित जातियों के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान करता है, यह केवल कुछ निर्दिष्ट राज्यों के लिए लागू है। तो कूट देख लेते हैं अपन।
एक दो तीन सही, एक दो चार सही, एक तीन चार सही, एक दो तीन चार सही। तो यह केवल कुछ निर्देशित राज्यों के लिए लागू है, ये तो पहले ही कट गया। संविधान में है तो सभी को लागू करना है इसको, क्लियर। तो चौथा कट गया, चौथा कट गया और ये चौथा कट गया, तो क्या बच गया? पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं, आंसर इज ए. तो संविधान की एक नई अनुसूची है, नगर पालिकाओं के कामकाज को पुनर्गठन करता है और नगर पालिकाओं में महिला अनुसूचित जातियों की सीटें के आरक्षण का प्रावधान करता है। तीनों बातें हैं, ठीक। तो answer is first, second and third. Okay, चलो निम्न पर विचार करें। जिला बोर्ड, नगर निगम, अधिसूचित क्षेत्र प्राधिकरण, नगर क्षेत्र समिति, टाउनशिप कमेटी और पोर्ट ट्रस्ट, इनमें से कौन भारत में शहरी स्थानीय निकाय है? तो मैंने कहा था कि भारत में लगभग आठ शहरी निकाय हैं, तीन तो मैं बता चुका हूं और बाकी यहां पर है। तो अब देखते हैं ऑप्शन क्या है। केवल एक है, दो तीन है, एक तीन चार है और दो तीन चार है। तो जिला बोर्ड जैसा तो कोई नगर निकाय नहीं है, नगर निगम है, अधिसूचित क्षेत्र है और टाउनशिप कमेटी और पोर्ट ट्रस्ट भी है। तो answer is two, three and four. तो आंसर क्या हो जाएगा? डी, दो तीन और चार। ठीक, क्लियर। चलो चौहत्तर संविधान संशोधन अधिनियम के अनुसार राज्यों के विधानमंडलों को निम्नलिखित के उत्तरदायित्व के साथ नगर पालिकाओं को सशक्त बनाने की शक्ति प्रदान नहीं की गई है। क्वेश्चन को पहले ठीक से पढ़ो <clears throat> फिर से कि संविधान अधिनियम के अनुसार राज्यों के विधानमंडलों को निम्नलिखित के उत्तरदायित्व के साथ नगर पालिकाओं को सशक्त बनाने की शक्ति प्रदान नहीं की गई है। आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय के लिए योजना की तैयारी, कानून और व्यवस्था का प्रबंधन, उन्हें सौंपी जा सकने वाली योजनाओं का क्रियान्वयन, करो, शुल्क, पथकरों आदि का उद्ग्रहण, संग्रहण और विनियोग। मतलब चौहत्तर के तहत विधानमंडल इनमें से कौन सा है जिसको छोड़ करके बाकी सभी के तहत कार्य करेगी और नगर पालिकाओं को सशक्त बनाएगी। ठीक, तो विधानमंडल कौन सा कार्य नहीं देगी, मतलब कौन सा किस कार्य के लिए उत्तरदायी नहीं है नगरीय निकायों के लिए? तो कानून और व्यवस्था, कानून व्यवस्था नगरीय निकाय नहीं, सरकार की जिम्मेदारी है, ठीक है ना, उस जिला प्रशासन की जिम्मेदारी है कि वो किस प्रकार से वहां पर कानून व्यवस्था बना सके, ठीक है ना। ये नगरीय निकायों की जिम्मेदारी नहीं है, नगर निगम का काम नहीं है कि वो कानून व्यवस्था बनाए, ठीक, वो अपने राज्य, वो अपने जिले की, अपनी नगरीय क्षेत्र का विकास संबंधित कार्य करेगा, क्लियर, ठीक, कानून संबंधित जिम्मेदारी नहीं है उसकी। तो आंसर क्या हो जाएगा? केवल बी, कि कानून और व्यवस्था का प्रबंधन ये उसका उत्तरदायित्व नहीं है नगरीय निकायों को सशक्त बनाने के लिए, ठीक है, क्लियर। तो पहला भी सही है, आर्थिक विकास, सामाजिक न्याय, उन्हें सौंपी जा सकने योजनाओं का क्रियान्वयन, कर, शुल्क, पथकर आदि का ग्रहण, संग्रहण और विनियोग, ये काम करेगा कौन? विधानमंडल के द्वारा, ठीक है, ओके। तो आंसर इस क्या हो जाएगा? बी।
नेक्स्ट, भारत में शहरी स्थानीय निकायों के राजस्व के स्रोत क्या हैं? मतलब भारत में जो शहरी स्थानीय निकाय हैं उनके इनकम का स्रोत क्या है, सोर्स क्या है? कर है, फीस और जुर्माना है, अनुदान और ऋण है। ऑप्शन है एक दो, एक तीन, एक दो तीन चार, एक तीन चार। ठीक, <coughs> तो फीस और जुर्माना ये तो होगा नहीं, ठीक, क्लियर। ऋण लेके अपना राजस्व नहीं बढ़ाएगी, ऋण लेगी तो चुकाना भी तो पड़ेगा, ठीक, अपना इनकम बढ़ाने के लिए ना, तो इनकम कैसे बढ़ाती है वो? इनकम बढ़ाने की बात कर रही है, तो इनकम कैसे, ऋण लेके इनकम बढ़ेगी क्या भैया? उसको चुकाना भी तो पड़ेगा, लोन लोगे तो, तो इनकम कहाँ हुआ वो? मगर जो टैक्स लेगी और जो अनुदान मिलेगा वो तो उसका इनकम हो गया, ठीक है, ओके। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन, आंसर इज बी। ठीक, ऋण लेकर के इनकम थोड़ी ना बढ़ती है, ऋण, ऋण लिए तो उसका इंटरेस्ट देना पड़ेगा, फिर उसको पूरा पटाना पड़ेगा, क्लियर है, ठीक। और फीस और जुर्माना तो कोई मतलब नहीं है उसका, क्लियर है। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन, कर और अनुदान के तहत। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य भारत में स्थानीय सरकार का सरोकार नहीं है? सार्वजनिक स्वास्थ्य, स्वच्छता, सार्वजनिक उपयोगिता सेवाएं, सार्वजनिक व्यवस्था का रखरखाव। मतलब स्थानीय निकायों का कौन सा कार्य नहीं है? जो उनको 18 कार्य सौंपा गया ना, 18 विषय, उनमें से कौन नहीं है? तो सार्वजनिक स्वास्थ्य है, स्वच्छता है, सार्वजनिक व्यवस्था रखरखाव ये भी है, सार्वजनिक उपयोगिता सेवाएं, उपयोगी सेवाएं प्रदान करना ये इसके अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। क्लियर। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एक महानगरीय क्षेत्र राज्यपाल द्वारा एक सार्वजनिक अधिसूचना के माध्यम से निर्दिष्ट किया जाता है। महानगरीय क्षेत्र का अर्थ है 8 लाख या उससे अधिक आबादी वाला क्षेत्र। महानगरीय क्षेत्र में एक से अधिक जिले शामिल हो सकते हैं। महानगरीय क्षेत्र में दो या दो से अधिक नगर पालिका या पंचायत या अन्य निकटवर्ती क्षेत्र शामिल हो सकते हैं। तो इसका भी आंसर आप लोग देंगे मुझे कि महानगर से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है पूछ रहा है, ठीक है। तो या तो महानगरीय क्षेत्र राज्यपाल द्वारा एक सार्वजनिक अधिसूचना के माध्यम से निर्दिष्ट किया जाता है। महानगरीय क्षेत्र का अर्थ है 8 लाख या उससे अधिक आबादी वाला क्षेत्र। महानगरीय क्षेत्र में एक से अधिक जिले शामिल हो सकते हैं। महानगरीय क्षेत्र में दो से अधिक नगर पालिका या पंचायत या अन्य निकटवर्ती क्षेत्र शामिल हो सकते हैं। तो महानगर से संबंधित कौन सा राइट ऑप्शन है, ये आंसर आप लोग देंगे। तो तीन क्वेश्चन हो गया जिसका आंसर आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे और आई प्रॉमिस यू कि मैं हर किसी को रिप्लाई जरूर करूंगा। तो लास्ट लेक्चर है तो मैं चाहता हूं कि मस्त हंसी खुशी विदाई समारोह हो, ठीक है, क्लियर। चलो 1989 में 64 और 65 संशोधन अधिनियम पारित नहीं हुए और उस समय संशोधन अधिनियम लागू नहीं हो सके। क्यों नहीं हो सके? नवंबर 1989 में लोकसभा भंग कर दी गई। लोकसभा आवश्यक बहुमत के अभाव में विधेयक को पारित नहीं कर सकी। राज्यसभा आवश्यक बहुमत की कमी के कारण विधेयक को पारित नहीं कर सकी। राष्ट्रपति ने विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेज दिया। सिंपल सी बात है कि लोकसभा क्या हो गई थी? भंग हो चुकी थी। ठीक, कब? आ, 1989 में। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्लियर? चलो, सूची एक और दो से सुमिलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग का सही उत्तर दीजिए। ठीक है, तो ये एक तरफ दिया है नगर पालिका और दूसरी तरफ दिया गया उसका आर्टिकल। तो नगर पालिका का संविधान, नगर निकायों में सीटों का आरक्षण, राज्य वित्त आयोग, नगर पालिकाओं की अवधि। ठीक है, तो <clears throat> अरे ओ तो लो कूट, तो कौन सा कूट सही है? तो पहला सरल सा उठाओ, नगर निगमों में सीटों का आरक्षण। तो सीटों का आरक्षण किसमें है? टी में है। तो बी का दो, बी का दो ये है क्या? बी का दो ये है, ये है या ये है? तो बी का दो एक ये, एक ये, तो ये और ये कट गया। ठीक, अब देख लो नगर वित्त, राज्य वित्त आयोग का, ठीक है ना, तो <clears throat> P Q R S T U V, ठीक है ना। फिर आ जाओ आप कहां पर, राज्य वित्त आयोग, तो उसको याद करो किस में चल देगा वो, P Q R S T U V W X Y Z तक रख लो बस, ठीक है ना। तो पी में परिभाषा है, क्यू में गठन है, आर में संरचना है, एस में आपका वार्ड है, टी में आरक्षण है, यू में अवधि है, ठीक है ना, यू में अवधि है। तो नगर पालिकाओं की अवधि, तो यू कहाँ चल देगा, डी का चार, तो डी का चार ये है और डी का चार ये भी है, ठीक। अब उसके बाद अवधि हो गया और उसके बाद ये वी में योग्यता, ठीक, वी में योग्यता, डब्ल्यू में शक्ति, एक्स में कर लगाने की शक्ति, वाई में वित्त आयोग, ठीक। तो राज्य वित्त आयोग किसमें चल देगा, वाई में, तो सी का तीन, तो सी का तीन ये है और सी का तीन ये एक बोल रहा है, तो ये भी कट गया, तो आंसर क्या हो जाएगा बी, कि एक का एक, बी का दो, सिंपल बराबर ही बराबर में है, वित्त आयोग का तीन और अवधि का यू, तो ए दो तीन और चार, तो आंसर क्या हो जाएगा, <coughs> आंसर हो जाएगा आपका <coughs> बी। ठीक, क्लियर है, ठीक है, ओके। चलो देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है? सिंपल सा आंसर है कौन, लॉर्ड रिपोन लिखा है, सॉरी रिपन है ये, ठीक है ना, रिपोन नहीं होता है, रिपन होता है, मिस्टेक हो गया प्रिंटिंग। क्लियर। तो लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ लोकल गवर्नमेंट कहा जाता है। क्लियर।
74 अधिनियम 1992 निम्नलिखित में से किसके लिए प्रावधान करता है? नगर समितियां, वार्ड समितियां, जिला योजना समिति, महानगर योजना समिति। ठीक है, तो जिला योजना समिति और महानगर योजना समिति तो बोलता है तीन और चार आएगा आपका, ठीक, तीन चार आएगा। उसके बाद नगर समितियां, नगर समिति नहीं वार्ड समिति के बारे में बात करता है, तो आंसर इज दो तीन और चार। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, दो तीन और चार। ठीक, क्लियर है? नगर समिति नहीं, वार्ड समिति होती है। ठीक है, नगर पालिका बिल पहली बार संसद में किसके प्रधानमंत्रित्व काल में पेश किया गया था? वीपी सिंह, चंद्रशेखर, राजीव गांधी, नरसिम्हा राव। ठीक है, तो ये तो तभी बनेगा आप पे जब आपको भारत में प्रधानमंत्री का क्रम याद होगा। ठीक है, क्लियर। तो इसका आंसर भी आप लोग देंगे। बहुत सरल, अभी तक हार्ड क्वेश्चन दिया, ये सरल क्वेश्चन दूंगा मैं। चार क्वेश्चन आप बनाएंगे, ठीक है, पहली बार चार क्वेश्चन दे रहा हूं बनाने के लिए, ठीक, और लगभग पचास स्टूडेंट मेरे को आंसर देना, सबको रिप्लाई करूंगा, एक एक को रिप्लाई करूंगा मैं, पचास के पचास को। और जो सीरियस होगा ना, जो सच में पढ़ाई कर रहा होगा ना, वही देगा आंसर, ठीक, जो टाइम पास कर रहा होगा वो आंसर नहीं देगा। ठीक है, क्लियर। और मेरे को उम्मीद है कि मेरे ख्याल से सब के सब सीरियस हो अपने कैरियर को लेकर के। ठीक है, तो आज रिकॉर्ड तोड़ दो कमेंट्स बॉक्स का। ठीक, देखता हूं सबसे ज़्यादा कितने कितने आते हैं आज कमेंट्स मेरे को इस, इस मतलब इस लेक्चर में। देखता हूं आज कितना कमेंट्स पहुंचता है मेरे पास, पचास पहुंचता है कि सौ पहुंचता है, एक रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा आज मेरे को। ठीक है, क्लियर। तो चार क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे। ठीक, तो बताइएगा किसके समय में सबसे पहले नगर पालिका बिल आया था, कौन था उस समय प्रधानमंत्री भारत का? ठीक, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जिला योजना समिति अस्तित्व में आई? 243 D, Z D, Z E, 244 Z D, 242 Z D. ठीक, तो आंसर इज 243 Z D. ठीक है, ठीक, तो आंसर इज ए, 243 Z D आई थी जिला योजना समिति का। क्लियर। चलो, भारत के संविधान की बारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाओं के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्धारित किए गए हैं? नगर पालिका के कार्य पूछ रहा है। ठीक है, क्लियर। तो कूट देख लेते हैं पहले। शहरी गरीबी उन्मूलन, आर्थिक और सामाजिक विकास की योजना बनाना, चर्म शोधन कारखानों के लिए विनियमन, शहरी वानिकी। ठीक, तो कौन कौन सा कार्य है नगरीय निकायों का? तो शहरी गरीबी उन्मूलन, ठीक, आर्थिक और सामाजिक विकास की योजना बनाना, ठीक, चर्म शोधन, ठीक है ना, ये भी काम है इसका कि बीमारी उमारी के लिए, और शहरी वानिकी। तो आंसर इज एक दो तीन और चार। आंसर इज क्या हो जाएगा? चार। ठीक, पेड़ और पौधे बांटती होती है। ठीक है, तो आंसर इज एक दो तीन चार। क्लियर।
ठीक, सूची एक और दो को सम्मिलित कीजिए, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर दीजिए। चलो, सरपंच कहाँ बैठेगा, अध्यक्ष कहाँ बैठेगा, मेयर कहाँ बैठेगा, काउंसलर कहाँ बैठेगा। काउंसलर मतलब होता है आपका पार्षद, ठीक है। तो सरपंच कहाँ बैठेगा? ग्राम पंचायत में, तो एक का दो, एक का दो, एक का दो, बेच नहीं रहा हूं कुछ मैं, ठीक। अध्यक्ष कहाँ बैठेगा आपका? नगर पालिका में, बी का तीन, बी का तीन, बी का तीन। मेयर कहाँ बैठेगा? नगर निगम में, सी का एक, सी का एक, सी का एक। और काउंसलर कहाँ बैठेगा? वार्ड में, तो डी का पाँच। Answer is C. Councillor मतलब होता है पार्षद, ध्यान रखना, ठीक, क्लियर। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? दो तीन एक पाँच, सी वाला ऑप्शन, ठीक है। चलो, जिला में पंचायतों और नगरी नगर पालिकाओं द्वारा तैयार की गई योजना को कौन समेकित करता है? राज्य योजना आयोग, लोक लेखा समिति, जिला योजना समिति, जिला योजना विकास परिषद। तो जिले में पंचायत और नगर पालिका द्वारा तैयार की गई योजनाओं को कौन समेकित करता है? तो जिला योजना समिति करती है। आंसर is C, ठीक। कौन करेगा? जिला योजना समिति। क्लियर। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्य वित्त आयोग सीधे केंद्र सरकार द्वारा स्थापित वित्त आयोग से अनुदान प्राप्त करते हैं। राज्य वित्त आयोग राज्यों में विभिन्न पंचायती राज संस्थाओं और नगरीय निकायों की आर्थिक स्थिति की समीक्षा करते हैं। केवल एक सही है, एक दो सही है, दो सही है, ना तो एक ना तो दो। राज्य वित्त आयोग सीधे केंद्र सरकार द्वारा स्थापित वित्त आयोग से अनुदान प्राप्त करते हैं। गलत, पहला गलत, ठीक, केवल दो सही है। क्लियर। राज्य वित्त आयोग राज्यों में विभिन्न पंचायती राज संस्थाओं नगरीय निकायों की आर्थिक स्थिति की समीक्षा करते हैं, ठीक है। तो आंसर इज केवल बी, और समीक्षा करेंगे फिर उसके बाद उनको अनुदान देने की बात करते हैं। क्लियर है। तो आंसर इज बी. संविधान की किस जोड़ी में पंचायत और नगर पालिकाओं के कार्यों की को शामिल किया गया, मतलब कौन सी अनुसूची है वो? तो ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं पंचायत और बारहवीं में नगरीय निकाय है, ठीक है। तो आंसर इज डी. क्लियर. चलो खत्म, ठीक, ओके। तो चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, ठीक है, क्लियर है। चलो एक काम करता हूं यार, रुको एक मिनट, सुनो, नहीं छोड़ो हटाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओके चलो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, तो आज अपना लास्ट लेक्चर कंप्लीट हो गया। ठीक है, मैं सोचा था पांच क्वेश्चन दे दूं, मगर छोड़ो हटाओ, चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन का आंसर आप लोग दोगे और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, और मुझे पूरा उम्मीद है कि लगभग सौ लोग दोगे आंसर, मेरे को उम्मीद है ऐसा, मेरे को लग रहा है कि कम से कम सौ कमेंट्स तो आएंगे। ठीक, ओके, हाँ, ताकि तभी तो पता चले कि हाँ कितने सीरियस हो आप लोग पढ़ाई को लेकर के। क्लियर है? तो आज अपना लास्ट लेक्चर कंप्लीट, और मैं उम्मीद करता हूं भगवान से कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, और भगवान से ये भी उम्मीद है मेरी कि आप सभी का सिलेक्शन जरूर हो, आप जो सपना देख रहे हैं वो सपना आपका पूरा हो। इसी उम्मीद के साथ आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। मन लगा के पढ़ाई कीजिए और किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो ज़रूर बताएं। ठीक, क्लियर है? तो चलिए वेट, इंतजार रहेगा मेरे को आपके आंसर का। मैं अब इंतजार करूंगा कि आप लोग में से कितने लोग मुझे उस चार क्वेश्चन का आंसर देते हैं। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का कि आप लोग साथ दिए, बहुत अच्छे से पढ़ाई किए। क्लियर है? चलिए मुलाकात करते हैं, अब पता नहीं कब करेंगे, मगर फिर भी उम्मीद ये है कि बहुत जल्द मुलाकात होगी आप लोग के साथ फिर से इसी यूट्यूब के माध्यम से, Competition Community के द्वारा। ठीक है, अपना ख्याल रखो और एक बार लास्ट बार फिर से आर या पार, पैदल या car. Thank you so much.